क्या आप अपने बच्चे का आधार कार्ड है जो घर बैठे बनाना चाहते हैं, जिसकी उम्र जीरो से पाँच साल के बीच में है, अब उसका आधार कार्ड आप घर बैठे बना सकते हैं। इसके लिए आपको कौन कौन से सेटअप फॉलो करने होंगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। अब आपको अपना बच्चा कहीं पर भी लेकर नहीं जाना है, ना ही आधार कार्ड के सेंटर के पास और ना ही कहीं और पर। आपका जो भी बच्चे का आधार कार्ड बनेगा अब वो घर बैठे ही बना सकते हैं और इसके लिए आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपने मोबाइल से ही बनाना है। तो आपको कौन कौन से सेटअप फॉलो करने होंगे इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी से बताऊँगा, वीडियो को मिस मत करना। तो इसके लिए सबसे पहले चलेंगे हम प्ले स्टोर पर। दोस्तों प्ले स्टोर पर आने के बाद हमें एक एप्लीकेशन सर्च करनी है जिसका नाम है पोस्ट इन्फो। इसका लोगो है कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। दोस्तों मैंने इसे पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। आपको ये डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही ओपन करेंगे थोड़ा सा वेट होगा, ठीक है। बाद इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन मिलेंगे आपको। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों आपको सर्विस रिक्वेस्ट का, यानी कि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन सिलेक्ट करना है जो कि है सर्विस रिक्वेस्ट का। ये 2024 के हिसाब से बिल्कुल नई वेबसाइट है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस देखने को मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट का, यानी कि इंडिया पोस्ट सर्विस रिक्वेस्ट आपको यहाँ पर ऑप्शन देती है। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों किस तरह से अपना बच्चे का आधार कार्ड है वो बनाना है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने बच्चे का जो भी नाम रखना चाहते हैं वो यहाँ पर टाइप करना होगा इस कॉलम में। इसके बाद आपको जो एड्रेस यहाँ पर डालना है वो बिल्कुल ही यहाँ पर अपने एड्रेस को बिल्कुल देखकर भरना होगा, जिससे कि आपको कोई गलती ना हो। आपको हाउस नंबर, मकान नंबर, आपका एरिया, पिन कोड, ये सारी चीज़ें आपको कंफर्म कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पर एड्रेस फिल करना है। अब इसके बाद दोस्तों आता है हमारे सामने पिन कोड का ऑप्शन। अब आपका पिन कोड क्या है ये आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं या फिर आप अपने आधार कार्ड के पीछे भी देख सकते हैं। ये आपका एरिया पिन कोड होता है, तो आपको यहाँ पर अपना एरिया पिन कोड है वो टाइप करना है। ध्यान रहे कि जो भी एरिया पिन कोड आप टाइप करेंगे वो आपके आधार कार्ड में मेंशन किया जाएगा। इसके बाद एक आधार कार्ड के लिए एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर की ज़रूरत होती है, जो कि एक वैलिड आधार कार्ड और एक मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, जो कि आधार कार्ड में डाला जाता है। जैसे कि आपके ओटीपी आएगा, इससे आप काम कर सकते हैं और ओटीपी आने के बाद सारे काम आधार कार्ड में होते हैं, ये तो आपको पता होगा। दोस्तों आपको यहाँ पर एक वैलिड मोबाइल नंबर देना होगा। ईमेल आईडी चाहे आप किसी की भी दे सकते हैं, पर अपना मोबाइल नंबर आपको ही देना होगा। इसके बाद अब आता है सबसे काम की बात। दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट सर्विस का, आपको सिलेक्ट सर्विस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने इस तरह के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे आप, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I P P B Aadhaar service. इसके सामने एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, आपको स्टिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक नया इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब जैसे कि हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन और बच रहा है जो कि सिलेक्ट का ऑप्शन है। अब इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पर ऑप्शन आता है कि आपको अपना आधार कार्ड में क्या करना है, यानी कि आप चाहते हैं कि अपना चाइल्ड का आधार कार्ड बनाना चाहते हैं जो कि जीरो से पाँच साल के बीच में है, उसका इनरोलमेंट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर टिक करना होगा। और अगर चाहते हैं कि अगर आपको मोबाइल नंबर या ईमेल I आधार कार्ड में अपडेट करानी है तो आप इस कॉलम पर क्लिक कर सकते हैं। इसकी वीडियो मैंने पहले से बना रखी है कि मोबाइल नंबर किस तरह से यानी कि चेंज किया जाता है और अपडेट किया जाता है, उसे आप लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, जहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए हमें अपने अपने बच्चों का आधार कार्ड बनाना है जो जीरो से पाँच साल के बीच में है। तो सबसे पहले हम इस कॉलम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर जो भी हमने मोबाइल नंबर डाला दोस्तों, इसके पास एक ओटीपी सेंड किया जाता है। यहाँ पर एक वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल पर सेंड किया जाता है। इसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा आपको ओटीपी डालने का, तो वेरीफाई कर देना। जैसे हम वेरीफाई कर लेते हैं, हमने यहाँ पर वेरीफाई कर लिया था ओटीपी डालने के बाद। अब हमारे सामने एक ऑप्शन आ जाता है कन्फर्म सर्विस रिक्वेस्ट का। यहाँ पर एक रिक्वेस्ट है जो सबमिट हो चुकी है और इसका एक रेफरेंस नंबर भी आपको मिल जाता है। तो आपको ये रख लेना है क्योंकि एक रेफरेंस नंबर है, इससे ही आपका ट्रैक स्टेटस होता रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि आप इसका ट्रैक स्टेटस किस तरह से चेक करेंगे। दोस्तों जैसे ही आपको रेफरेंस नंबर मिल जाता है तो अब यहाँ पर आपकी उसी साइड पर एक ऑप्शन मिलेगा click to track your request का, यानी कि जो आपने रिक्वेस्ट लगाई है उसको आप ट्रैक कर सकते हैं। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक मोबाइल नंबर या फिर आप अपना रिक्वेस्ट रेफरेंस नंबर भी डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है रेफरेंस नंबर जो भी आपको मिल चुका है दोस्तों, आपको रेफरेंस नंबर यहाँ पर डालना है। अगर आपके पास रेफरेंस नंबर नहीं है तो आप यहाँ पर जो भी नंबर आपने वहाँ पर टाइप किया था वो नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद आपको फैच डिटेल पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी जो भी डिटेल होगी उस पर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा उसका सारा नीचे की ओर आपको दिखा दिया जाता है। यहाँ पर देखेंगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा आपके सामने कि इसकी डिटेल में क्या क्या दिक्कत आ रही है या फिर आपका रेफरेंस नंबर है कहाँ तक पहुँच चुका है। अब दोस्तों आधार कार्ड किस तरह से बनेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि हमने बताया आपको, जो भी आप डिटेल भरेंगे उसके बेस पे ही आपके घर पर आधार कार्ड वाले बनाए के जाएंगे। आपका यहाँ पर कोई फीस आपको देनी नहीं होगी, सिर्फ आपके घर पर ही बना के जाएंगे। इसके लिए आपको आधार कार्ड सेंटर पर नहीं जाना होगा दोस्तों। ये बहुत ही कम टाइम में आपके आधार कार्ड बना जाते हैं। जो कि स्टेप है जो आपको फॉलो करने हैं वो मैंने बता दिया दोस्तों। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। आगे भी आप हमारी इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे भी इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी समय समय पर। Thank you for watching this video.